नमो अरिहंतान, नमो सिध्धानम, नमो आयरियान, नमो अज्जायान, आलोए सल्वसाहूनम तीन भुवन में साथ, वीतराग विज्ञान का, शिवसरुप शिवका, हमहत्रियोग समारी के कविवर पंडित, दोलत राम जी के द्वारा रचित, छेडाला नाम का गरंथ है, दूसरी डाल की, साथ तत्तों के समंद में अज्ञानी जीव की क्या भूल होती है, ये वरणन इसमें चल रहा है, कल हमने, आस्रव तत्तों के समंद में जो विपरीत मानिता है, भूल है, वो चर्चा करी थी, आतम हित हेतु विराग ग्यान ते लखे आपको कर्षेजान, उसके बाद, बंद तत्तों में उन्होंने कहा, सुब असुब बंद के फल, मजार रती अरती करे निजपद विशार, देखो क्या कहा, कि सुब और अशुब बंद के फल, इन्हें तीन चीज़ें आई इसमें, सुब भाव, अशुब भाव, शुब कर्म, मैंने साता वेदने आदी पुण्च कर्म, साता वेदने आदी पाप कर्म, और इनके फल, तेन चीज़ें कॐने से होगी, सुब असुब भाव, यह होगे भाव कर्म, सुब असुब भाव में हो गया भाव कर्म और सुब असुब कर्म बंद कर्म बंद हुआ उसमें हो गया द्रबे कर्म और इनका फल इनका फल में हो गया नो कर्म ठीक है तो अग्यानी जीव क्या करता है कि ये सुब असुब ये क्या है सब ये बंद के फल मानने ये विकार के फल है ये अनकूलता मिले प्रतिकूलता मिले तो अनकूलता प्रतिकूलता जो भी अपन लोक में कहते हैं वो सब बंद का फल है तो उस बंद के फल में ये जीव क्या करता है का अपनी आत्मा के पद को भूल कर अपना आत्मपद कैसा है ग्यानानंद सभावी है ग्याता दश्टा सभावी है जानने देखने के सभाव वाला है तो उसे भूल कर सुब बंद के फल में तो रती करता है और अशुब बंद के फल में अरती करता है यानि क्या मतलब कि बंद के फल में भला बुरा मानता है तो क बंदन बंदन में क्या अंतर है कि कुछ भी अंतर नहीं है लेकिन सोने की बेड़ी वाला अपने को कहे कि देखो बंदा हूं तो ठीक है लेकिन बंदा तो सोने की बेड़ी से हूं लेकिन बंदा है ना मुक्त तो नहीं है लेकिन ये बात उसे पता नहीं पढ़ती क्यों नहीं पढ़ती क्योंकि निजपद को भूल गया है अपना पद कैसा है अपना पद न सुब बंद के फल में रहने का है ना असुब बंद के बंद में रहना आत्मा का सभावी नहीं है लेकिन अपने सभाव को भूल करके सुब और असुब बंद के फल में रती अरती करता है इसमें भी वह आट बातें लगेगी सुब बंद के फल में रती पने से अपनी पहचान करता है असुबंद के फल में अरती पने से ये सब लग जाईए फिर इसके बाद एक बहुत अच्छा आया संबर का आया आतम हीत हेतू विराग ज्ञान विराग किसे कहते है ज्ञान किसे कहते तो को राग देश के अभाव रूप परणती प्रकट होना इसका नाम है वाईराग ज्ञान के अपनी आतमा के आस्रे से आतमा के अवलमन से प्रकट होने वाली राग रहित परणती नहीं वीत राग परणती का नाम है वाईराग ज्ञान यानि सम्मे ज्ञान का नाम है ज्ञान उसमें दरसन सामिल है तो आत्म ये जो ग्यान और वेराग्य है ये क्या है ये कि आत्मा का भला करने वाले हैं इनसे आत्मा का हीत होता है आत्मा संसार समुद्र से पार होता है लेकिन ये ये हुआ संबर तब तका जियों का तियों सर्दान अगर वो यह माने आतम हित हेतू विराग ग्यान तो कोई गलती नहीं लेकिन गलती क्या करता है ते लखे आपको कष्ट दान क्या मतलब कि इनको अपने इन आतमा का हित करने वाले ग्यान और विरागे को कष्ट दाएक मानता है मुनिराज होते हैं न तो मुनिराज ग्यान और वेरागे की मूर्ती होते है ग्यान और वेरागे संपन होते हैं लेकिन अपन लोग संयोग दरश्टी से माप करने वाले जीव मुनिराज की बाईय परिस्तिती को देखकर के सरीर पर वस्तरका धागा नहीं है भोजन की परियाप्त विवस्ता परियाप्त विवस्ता का मतलब कि वो तो अंतराई टाल के भोजन करते न तो कभी मिले कभी नहीं मिले कभी मिले तो अंतराई आ जाए न यह सब और मुनिराज रहते किदर हैं कि वन जंगल में रहते हैं तो वन जंगल में रहते हैं तो वह आने एक प्रकार के उपसर्ग परिशा आने की संभावना है तो अपने को क्या लगता है कि ये मुनिराज कितने कश्ट में है बहुते लोग तो बोलते हैं कि चारित्र का मतलब है लोहे के चने चबाना और वो भी केसे कि दूद के दांत से दूद के दांत समझे कि जब अपन छोटे थे थे ना तो अपने जो पहली बार दांत आते हैं और बाद में तूट करके जो नए आते हैं उनकी बात नहीं है पहली बार जनम के बाद जो दांत आते हैं उनको बोलते हैं दूद के दांत वो कमजोर होते हैं तो आट-दस साल की उमर में तो वापस सारे तूट जाते हैं तो कहते हैं कि अरचने कौन से वो भी लोहे की इस तरह की बातें अग्यानी जीव करते हैं चारित्र धारन करो, तब तुम्हें पता लगे, खाली बातें करने से कुछ नहीं होता, इस इस तरह की जो बातें चलती है, तो वो समद लेना, कि आत्मा के ग्यान और वेरागे को कश्ट्र दायक मानने वाले हैं, कि अरे भया, तो मोक्ष मार्ग का जो कारण हो, समवर तो मोक में दसा हो कार्य, और दुख में दसा हो उसका कारण, ये समबवे कभी? कि अरे समबर माने अलप आनंद और मोक्ष माने पूर्ण आनंद, तो वो अलप आनंद बढ़ करके पूर्ण आनंद होता है, ये इस बात की अज्यानी को पता नहीं है, और वो एक तरह से चारित्र को आत्म ज्यान को कष्ट का कारण मान करके सच में चारित्र का आवरनवाद करता है मोक्ष मार्ग को कष्ट दायक मानता है ऐसा समझना फिर एक से लिए रोकेन चाह निजशक्ति खोई रोकेन चाह निजशक्ति खोई कि अपनी आत्म शक्ति को भूल कर जो को अपने को किसी भी परपदार्त की चाह क्यों होती है अपने में कमी दिखती है अगर अपने को ये पता लगे कि मैं हूँ अपने में स्वयम पूर्ण तो जो पूर्ण हो उसको क्या चाहिए एक में क्या मिलावे के वो एक हो जाए तुम ही को कह रहे हो एक में क्या मिलावे के वो एक हो जाए जब वो एक है ही तो उसमें मिलानी की आवशक तक है तो आत्मा का सवाव परिपूर्ण है लेकिन हम अपने परिपुर्ण सभाव को नहीं स्विकार कर पाते हैं नहीं करते हैं तो अपने को अनेक प्रकार की इच्छाएं होती है तो हम लोग क्या करते हैं कि एक इच्छा को दवा करके दूसरी इच्छा कर लेते हैं जिन्वानी क्या कहती है इच्छा निरोधस तप त तपसा निर्जराच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् अग्यानी जीव कै करता है इच्छाओं को नहीं रोगता बलकि इच्छाओं की पूरती में संतुष्ट होना मानता अपने को मेरी इच्छाओं इदी पूरी हो जाये तो मैं सुखी हो जाओंगा और आचारे कहते हैं इच्छा रूपी गड़्डा इतना जबरदस्त है कि उसमें लिखा आत्मानुस आसन में एक शीव अनंत है और एक एक जीव का इच्छा रूपी गड़्डा इतना है कि तीन लोग की संपत्ती भी उसमें अनू के बराबर है यह उंट के मुख में जीरा रखे तो बोलो किसके हिस्से में क्या आवे तो इच्छाओं की पूरती करके तो कभी सुखी नहीं हो सकते क्यों नहीं हो सकते कि अरे इच्छा खुद ही दुख रहे समझागे ना तो यह निड़दरा तक तक ही भूल हो गई और शिव रूप निराकुलता कि मौक्स कैसा है कि निराकुलता मैं है लेकिन उसको नहीं पहचानता मतलब क्या मानता है यह भईया मौक्स में तो कुछ है ही नहीं नहीं कि शरीर है नहीं खाने पीने का सादन है नहीं घूमने फिरने का सादन है नहीं कोई व्यवस्था नहीं है वो तो ठीक चलो व्यवस्था नहीं है कोई बात में चला लेंगे काम लेकिन अगर हम सिद्दा ले में गए तो वहाँ पर विराजमान जो पहले से अनंत सिद्ध हैं उन में से कोई सिद्ध ये कहने वाला नहीं का आईए पधारिये वेलकम स्वागत हम कहने वाला कोई अपन कहीं भी जाएं और अपने से कोई नहीं बोले बात नहीं करें अपने से तो अपने को कैसा लगता है अरे औरों की बात तो छोड़ो अभी तुम अपने घर में जाओ, और घर में जाने पर सब घर वाले मॉन ले करके बेठे हूँ, है ना कोई बोले नहीं, दो चार दिन तक बोले हैं नहीं, तो किसा लगेगा, बहुत दुरा लगेगा ना, ऐसे यहां पर हैं, तो कोई बोलता है नहीं वहां पर, इतनी वीवारिकता नहीं कि हम इतनी दूर से इतनी मैन्थ करके मोक्स में गए हैं और तुम पहले से मोक्स में बेठे हो तो कम से कम कुछ हाल चाल तो कूछ लो हमारे कोई पूछने वाला उसा अग्यानी को लगता है तो भैया ऐसा मोक्स कि मॉक्ש हमें नहीं चोले तुम्हें मिलेगा ही नहीं है लग रहा है कि शिंटा हुआ वक्स प्रणा में परिणमन है उसमें आकुलता है ही नहीं और जहां सर्व आकुलताओं का अभाव हो जाए उसी का नाम मोख्ष है यह तीसरा दिखा रहे हैं ने मोख्ष आप्रकाशक का उसमें यह पूरा वर्णन आया है बहुत अच्छे से डिटेल से वहां पढ़ना दोगों यहां तक क्या हुआ कि यहां तक जीवादी प्रियोजन भूत तत्त्त सर्दे तिनमाई विपर रहे थे यह जो लाइन आयी थी नहीं वो यहां से चलू हुई वहां से और यहां तक उस लाइन की पूर्णता हुई मने यहां तक अगरहीत मित्क्या दरसन का सरूप कहा फिर क्या हुआ कि यहीं प्रतीती जुत वोना इस प्रकार जीवादी साथ तक्तों की अयथार्त प्रतीती से युक्त जो कुछ भी ग्यान है अब जो कुछ भी ग्यान में क्या लेना कि निगोद का अक्षर के अनंत्वे भाग ज्यान का उगाड हो अत्वा मिथ्या जश्ती के योग्य क्यार अंग नोपूर्व का ज्यान का उगाड हो ज्यान का उगाड कितना है जैन दर्शन उसके आधार पर मुल्यांकन नहीं करता आप कितना जानते हैं उसके आदार पर जेन दर्शिंका मुल्यांकर नहीं है आपका हमारा ग्यान ग्यान सभाव को जानता है के नहीं अनुभव पूरवक आत्मा की अनुभूती पूरवक उस ग्यान में ग्यायक प्रसिद है के नहीं हुआ अगर ग्यान में गया एक प्रसिद नहीं है तो ग्यारह एंग नो पूर्व का ग्यान हो तो भी उसकी कोई कीमत नहीं है क्योंकि थोड़े ही काल में वो ग्यान अक्षर के अनंत में भाग ग्यान में परणिमित होने वाला है और सम्मे दश्टी जीव को सिव भूती मुनिराज की तरह बहुत अधिक ग्यान का उगार ना हो तो भी वो अपनी आत्मा की आराधना के बल पर केवल ग्यान प्राप्त कर सकते हैं धाई दीप के बाहर असंख्यात तिरियंच सम्मे कदश्टी और पंचम गुनस्तान वरती हैं अब उनसे तुम पूछो का आसरों की परिभासा बताना ज़रा साथ तक्त्यों के नाम बताना ज़रा साथ तक्त्यों के नाम नहीं आते उनको परिभासा हैं नहीं आती लेकिन उसका भाव भासन उनको हो गया नाम नहीं आते भाव भासन हो गया यह है तो यहीं प्रतीती जितो कच्छो के ग्यान सोग दुखदाई अग्यान जान उसमें क्योंकि वो ग्यान दुखदाई क्यों है क्योंकि वो ग्यान परलक्सी है और परलक्सी ग्यान कभी भी सुख का कारण नहीं हो सकता सोलक्सी ग्यान ही एक मातर सुख का कारण होता है राजमल जी साब ने कलश्टिका के पहले कलश्ट के अर्थ में ये बात लिखी कि संसारी जीवों को ग्यान भी नहीं और सुख भी नहीं और इनका सुरुप जानने वाले को भी खाली संसारी जीवों का सुरुप जानने ले इनका बाहर बैड लक्सी ग्यान वाला तो उसको जानने वाले को भी ग्यान भी नहीं और सुख भी नहीं क्यों? क्योंकि उस ग्यान को हम ग्यान कहते ही नहीं जिस ग्यान के साथ में आनंद अत्वा सुख नहीं आवे अतिंद्री सुख नहीं आवे उस ग्यान को हम ग्यान ही नहीं कहते क्यों नहीं कहते? क्योंकि उस इंञाण ने ग्याएक को आस्रे नहीं किया ग्याएक को आस्रे करता तो उसमें अंपने को अतिंद्री सुक्षी कनब प्रकट हो रुत है बiedzाने ज़ने, ग्याएक बड़ाबर, अब ही देखो आगे के लिए फिर इन जुत अब दोगो इसमें थोड़ा समझने का है ये बहुत खतरनाक बिंदू है कि इन जुत इन जुत माने क्या कि उपर जो जीवादी प्रियोजन भूत तक्तों की अयतार्त सद्धान की बात की और उस से सहित उस अयतार्त सद्धान से सहित जो अग्यानी का निगोद के अंदर अक्षर के अनंत्वे भाग ज्यान के उगार से लेकर मिठ्या दिश्टी के योगि ग्यारा अंग नोपूर्व का ज्यान है मिठ्या ज्यान है तो इस तरह मिठ्या दर्सन और मिठ्या ज्यान से युक्त विसियों की जो प्रवर्ती ताको जानो मिथ्या चारितर नहीं है जाते हैं दर्षण मिथ्या ज्यान के बिना यानि सम्मेक दश्ती जीव को च עלवर्ती की संपदा मिले और इंद्र सरी के भोग मिले और उन भोगों में वो चकरवर्ती अत्वा इंद्र दिखाईदे उसे अचारित्र तो कहेंगे क्या कहेंगे उसे अचारित्र तो कहेंगे लेकिन मिठ्या चारित्र नहीं कहेंगे क्यों नहीं कहेंगे मिठ्या चारित्र क्योंकि वो सम्मेक दर्सन सम्मेक ज्यान सहीत है सरूपा चरण चारित्र सहीत है वो पांच इंद्री के विशियों को भोगता हुआ दिखाई देता है इंद्र की संपदा को भोगता हुआ दिखाई देता है लेकि सच में उसे उसे उन इसको भोगने का कोई रस नहीं है अपन कह सकते हैं कि जब रस नहीं है तो भोगता क्यों है और भोगता है तो रस कैसे नहीं है प्रशन खड़ा होगा कि नहीं होगा अपने चित्ते में तो देखो इसला कारण यह है जैसे अपन डॉक्टर के पास जाते हैं दवा को खाने में अपने को कितना रसे हमारा बस चले तो हम दवा को हाथ ही नहीं कोई ब्टिकल वाला हो अपनों पर मेडिकल्ट वाला कि भाई साथ हमें सेवा का औसर देते रहना तो अपन क्या बोलेंगे भैया बददुआ देने के लिए मैं ही मिला था क्या नहीं डॉक्टर की किसी डॉक्टर के काउंंटर पर किसी डॉक्टर के क्लिशनी पर आपको ये लिखावा नहीं होती तो लेता हुआ दिखता है लेकिन रस नहीं होता और जो बंद होता है ना वो बंद अंदर के रस से होता है बाकी का बंद कोई ज्यादा अन्द संसार का कारण नहीं होता तो आगया और एक द्रविलिंगी मुनी है तो ओद्रवेलिंगी मुनी मिथ्या दश्टी है बाहर में महावरतादी की किरिया करता है कौन सी किरिया करता है जीवन में एक चीटी जिसने मारी नहीं समझा गया महावरतादी का पालन करते हुए भी उसे जिनागम में मिथ्या चारित्र की संग्या दी गई है क्यों दी गई है क्योंकि वो उस महावरतादी की प्रवर्ती से होने वाले पुन्य भाव में तो धर्म मानता है एक बात और महावरतादी रूप जो सरीर की किरिया होती है तो उस शरीर की किरिया में उसका अपनापन है तो जिसने शरीर की किरिया में अपनापन माना उसने अजीव को अपना माना और जिसने महावरतादी के सुभभाव को बंध का कारण माना सोरी बंध का कारण नहीं धरम माना उसने उस कसाई के परणाम को जिसको धरब माना उसको तो अपना माना नहीं तो उस कसाई के परणाम को अपना माना इसलिए बाहर से परिग्रही दिखने वाला वो द्रविलिंगी मुनी अंदर से कसाई और काया का परिग्रही होने से जिनागम में मिठ्ख्या चारित्र तो कहा ही है उसे असेयमी भी कहा है जब कि बाहर में कितना सेयम होता है कितना सेयम होता है बाहर में असेयमी के दिया क्यों के दिया कि देखो मना वो उन परणामों को धर्म मानता है तो अगर वे परणाम धर्म हो तो फिर पुन्य का कारण क्या होगा पुन्डे बंद किस से होगा ये बता ने जरा कि इन परिणामों से तुमने धरम मान लिया तो अब पुन्डे बंद का कारण कौन है ये बताओ और दूसरी बात कि भाई जो राग दोस रूप है ध्यान से सुनना ये बहुत मारमिक बिंदू है जो राग दोस रूप है उसको धरम माने गुन रूप कैसे मानते हो तो राग दोस है के गुन है बताओ दोस है तो मुनी राग तो 28 मूल गुनों का पालंग करते है मूल गुन है ना बहुत बिंदू समझने का है ये वो तो गुन है ना कि अगर राग गुन होगा ध्यान से सुनो राग यदी गुन होगा तो फिर तुम दोस्त किसे कहोगे ये बताओ जबाओ कि हम थोड़ी कहे रहें वो तो सास्तर में लिखा है कहां सास्तर में लिखा है बिल्कुँ सही लिखा सास्तर में क्यों लिखा इसलिए लिखा कि उनको अंतरंग में तीन कसाई चोकडी के अभाव रूप वीतराग परनती रूप गुन प्रगट हुआ है क्या प्रगट हुआ है वीतराग परनती रूप गुन प्रगट हुआ तो अंदर में वीतराग परनती रूप गुन प्रगट हुआ उस गुण का उपचार किस पर किया उस राग रूप दोस पर करके दोस को गुण कहने का नाम विवहार है मन गुण है दोस को गुण कहने का नाम विवहार है इसलिए विवहार से 28 मूल गुण कहे जाते हैं और निश्चे से कहेंगे तो क्या है वे उनकी भूमिका में पाए जाने वाले 28 प्रकार के दोस हैं किसे आप केसे दोस हैं अगर अच्छा एक बाब बताओ अगर वे परिणाम को मुनिराज दोस नहीं मानते तो साथवे गुनस्तान से और उससे आगे की भूमिका में मुनिराज जाते हैं साथवे गुनस्तान में निर्विकल परूफती होती है और आथवे गुनस्तान से सरेणी आरोन होता है बराबर तो सरेणी में kis का अभाव करते हैं वो पाप-भाव तो मुनिराज को होता नहीं पाप-भाव तो मुनिराज पहले ही छोड़ चुके अभी साथवे अथवा उससे आगे के गुनस्तानों में वो किसका अभाव करते हैं इन मूल गुन रूप दोसका ही ता अभाव करते हैं इस राग का ही ता अभाव करते हैं तो अगर राग गुन हो तो जो गुण हो उसका अभाव किया जाता है कि उसे बढ़ाया जाता है नियाई से विचार कर लो लेकिन वो तो अभाव करते हैं तो अभाव करते हैं का मतलब क्या हुआ कि है तो दोस लेकिन दोस को गुण कहने का नाम व्यभाव मने वो व्यवहार से चारित्र है राग है वो क्या है व्यवहार से चारित्र कहा जाता है परमार्त से चारित्र को वीतराग परनाम है व्यवहार चारित्र का मतलब क्या व्यवहार चारित्र का मतलब क्या अचारित्र भाव में चारित्र का उपचार करने का नाम विवार चारित्र है आगी बास समझने है आगी बास समझने है ना तो ये अंतर समझना मिठ्या चारित्र अग्यानी का केसा भी मंद कसाय का परणाम भी हो तो भी वो मिथ्या चारित्र है ज्यानी का केसा भी परणाम हो उसकी भूमिका केसा का मतलब भूमिका के प्रमान भूमिका के योग्य सुब परणाम हो के असुब परणाम हो सुब परणाम को विवार चारित्र कहा जाएगा ज्यानी के सुब परणाम को विवारचारित्र कहा जाएगा ज्यानी के असुब परणाम को अचारित्र कहा जाएगा क्या कहा जाएगा अचारित्र लेकिन मिथ्याचारित्र नहीं कहा जाएगा यानि क्या विचित्रता है इस दर्शन की कि ज्ञानी का असुब भाव भी मिथ्या चारित्र नहीं और अज्ञानी का सुब भाव भी सम्वेक चारित्र नहीं आगे अंतर समझ आएगे नहीं आगे आगे नहीं हो तो पूछे ले ना कोई भी प्रशन समझ में नहीं आएगे है ना अब यह वो प्रशन करते हैं गोसे लोग किसा वो तो प्रतिग्या होती है प्रतिग्या करते हैं न मुनिराज तो 28 मूल गुन की तो क्या गुन अरे भाईया मुनिराज कभी भी 28 मूल गुन की प्रतिग्या करते ही नहीं क्या गजब बात नहीं करते तहां नहीं करते प्रतिग्या सामाई की होती है सुद्धो पयोग रूप सामाई की की प्रतिग्या मुनी दसा माने सुद्धो पयोग रूप सामाई उसकी प्रतिग्या लेते हैं जिस समय दिक्षा विदी होती है उस समय आचारे उनको संबोधन करते हैं कि तुम सुद्धोपयोग रूप स्रामन्ने को अंगीकार कर रहे हो लेकिन तुमारा उपयोग यदि इसमें स्थिर नहीं रह सके तो अपवाद मार्ग के रूप में कौनसे मार्ग के रूप में? अपवाद मार्ग के रूप में 28 मूल गुणों की विवस्था है मने इस राग की मरियादा के बाहर तुम नहीं जाओगे एसा उपदेश उनको देते हैं प्रतिग्या नहीं होती प्रतिग्या तो समाई की होती है क्यों? क्यों नहीं होती? चारित्र होता तो प्रतिग्या होती उसकी क्यों नहीं होती प्रतिग्या? तो उसका कारण है 28 मूल गुण का विकल्प कौन से गुनस्तान में आता है मुनिराज को? छटे गुनस्तान में मुनिराज छटे गुनस्तान में पांचवे से जाते हैं या साथ में से आते हैं तो साथ में से छटे में आना गिरना है या चड़ना है गिरना है तो क्या गिरने की प्रतिग्या होती है क्या चड़ने की प्रतिग्या होती है प्रतिग्या चड़ने की होती है अरे गिरना तो होई जाएगा जब तुम चड़े हो और वहाँ टिक नहीं पाओगे तो नीचे तो गिरोगी नीचली भूमिका में तो आओगे उसकी प्रतिग्या नहीं होती पढ़ना समय सार में प्रोचन सार में दिक्षा विदी का वनन है पुरा पढ़ो उसको सुद्धो पयोगरूप सामाइक की प्रतिग्यांगी कार की होने पर भी यदि मैं इस राग परनती को नहीं उत्याग करूँ तो महादुख संकट निकट है यह सब लिखा है तीन बातें सौनगा आगी समय चारित की समझ में आगी अग्यानी का जितना भी राग है मंद कशायका हो तिवर कशायका हो एक लाइन से मिठ्याचारित ज्यानी धर्मात्मा मुनिराज का 28 मूल गुनादी का विकल्प वो व्यवहार चारित्र और अंतरंग सुद्धी वो निश्चेचारित्र चोथे पांचे गुनुस्तान में अंतरंग सुद्धी सरुपा चरंचारित्र और देश चारित्र उसके साथ में उनकी भूमी का के योगिस्थ भाव चोथे गुनुस्तान में देवसास गुरू की शद्दा पांचे गुनुस्तान में अनुरतादी का परणाम ये उनकी भूमे का के योगिस्वभाव वो व्यभार चारित्र या समझगे आगया कि ने आगया और और क्या असुभाव भी होता है कि ने होता असुभाव होता है कि ने होता असुभाव होता है उसको क्या बोलेंगे अचारित्र ग्यानी का अचारित्र और अग्यानी का मिथ्या चारित्र आगे समझें तो इन जुत विसियन में जो पर अकेली विसियों की प्रवर्ति का नाम मिथ्या चारित्र नहीं हमारा कहने का मतलब ए है मिथ्या दर्सन मिथ्या ग्यान के साथ विसियों की प्रवर्ति हो तो मिठ्याचारित्र सम्मेग दर्शन सम्मेग ज्यान के साथ विशियों की प्रवर्ती हो तो अचारित्र यहां किसकी बात चल रही है मिठ्याचारित्र की तो मिठ्याद्रष्टी को विशियों की प्रवर्ती होती है विशियों की प्रवर्ती हो मिठ्या दर्शन मिठ्या ज्यान पुर्वक होती है इसलिए उसे की विशियों की प्रवर्ती वो तो मिठ्या चारित्र है अच्छा ही बता विशियों की निवर्ती कैसे होती है अग्यानी की वो मिठ्या दर्शन ज्यान पुर्वक होती की नहीं होती क्या बोलेंगे फिर उसे बहुत गहरा है मर्म प्रवता को जानो मिथ्या चारित इतनी गहराई में अपने को जाना पड़ेगा मिथ्या चारित का सुरू समझने के लिए कुछ भी अपने बाहर के किरिया देखी और अपने बाहर का थोड़ा देख लिया और अपने समझ लिया कि चारित्रवंत है ऐसा नहीं सम्मे दशन तत्तो ग्यान है के नहीं तत्तो ग्यान के बिना जैसे जड़ के बिना वरक्ष नहीं रहता उसी प्रकार सम्मेक्त रूपी बीज के बिना तत्त चारित्र रूपी वग्रशन खड़ा लिए आगया यो मित्यात्वादी निसर अब जे ग्रहित सुनिये सुपते हैं अब ग्रहित मित्यादर्शन में उनने क्या कहा कि जो कुगुरू, कुदेव, कुधर्म, सेव कि कुगुरू, कुदेव और कुधर्म की सेवा करते हुए अपने दर्सन मोह को पोशन करते हैं कौन से दर्सन मोह को? कि पोशे चिर दर्सन मोह एव चिर मने अनादी काल से चले आए दर्सन मो की वर्तमान में पुष्टी करते हैं और केसे पुष्टी करते हैं उन पुष्टी के निमित कों है महाने यह समझ लो मिठ्या दर्सन, मिठ्या ग्यान, मिठ्या चारित्र की ठोक एजेंसी किसके पास है एजेंसी किसके पास है कि एक कू देव, कू गुरू और कू धर्म यह है न, कि इनके पास मिठ्या दर्सन, मिठ्या ग्यान, मिठ्या चारित्र के एजेंट हैं यह इनकी दुकान से अपने वो क्या माल मिलेगा सिद्धी सी बात है कि सब्जी मंडी में जाओगे तो सब्जी मिलेगी कोईले वाले की दुकान पे जाओगे तो कोईला मिलेगा किराने वाले की दुकान पे जाओगे तो किराना मिलेगा कपड़े वाले की दुकान पे जाओगे तो कपड़ा मिलेगा जवेरे की दुकान पे जाओगे तो जवाराप मिलेगा सर आपकी दुकान बेजाओ तो सोना चांदी मिलेगा तो इनकी दुकान पर क्या मिलेगा मिठ्या दर्सन ग्यान चारित्र के ये एजेंट हैं उसके समलोड डीलर हैं उसके डीलर हैं ठीके उनके यहां ये ही मिलने वाला है मनद वो आपके मिठ्यात को तो हमारे मिठ्चातों को पोशन करेंगे तो इसलिए उनका सेवन उनको मानना, क्यों उनको मानने का मतलब क्या है? उनको मानना मानने उनकी मानना, आगे समझनी आए कुछ उनको मानने का मतलब क्या है? उनकी मानना, मानने वो जो कहेंगे वो ही तो मानेंगे हम क्योंकि वो जो कहते हैं वो बात हमें अच्छी लगती है तभी तो हम उनको मानते हैं तो उनकी मानते हैं तो उनको मानते हैं संद्जागे कि नहीं आगे है तो वास्तों में जो उनकी माना उनकी माना उनकी बात को हमने माना उससे हमारा दर्सन मो पुष्ट हुआ और उनकी बात को मानने से दर्सन मो पुष्ट हुआ ने तो वे भी दर्सन मो के कौन होगे निमित होगे पोशन करने में तो वो आ गया अब फिर इन्होंने कूगुरू, कूदेव और कूधर्म का सरूप बताया है तो वो आप देख लेना इसमें कोई ज़्यादा नहीं है अलग आप पढ़ना उसको अब उसके बाद उन्होंने फिर कहा कि मिथ्या, ग्रीट मिथ्या क्यान किसे कहते है उन्होंने कहा कि एकांतवाद दूसित एकांतवाद से जो दूसित है एकांतवाद मने मिथ्या एकांतवाद जैन डरसन में सम्मेक एकांत को तो स्थान है मिथ्या एकांत को स्थान नहीं है एकांतवाद दूसित समस्त विस्यादिक पोसक मने एकांतवाद का पोशन का एकांत वाद से दूसित है विसे कसाय का पोसक है और प्रसस्त मने खोटे भावों का निमित है जिसको पढ़ करके अपने को भी खोटे भाव हो जाएं है ना एसे रागी कुमतिन करती रागी कुमतिन रागी रागी मने रागी जहां रागी सब्द आ जाए ना वहां मिठ्या दर्सन सहीत का राग लेना ग्यानी को राग होता है लेकिन ग्यानी रागी नहीं होता रागी किसे कहते हैं कि जिसकी राग में एकत गुद्धी पड़ी है वो रागी ग्यानी को राग होता है लेकिन ग्यानी रागी नहीं होता आगी बात समझें तो रागी कुमती कुमती मने कि जिसको मिठ्या दर्सन है न तो मिठ्या दर्सन है तो उसकी मती कैसी होगी उसका ज्ञान कैसा होगा उसकी बुद्धी कैसी होगी कि वो भी कू मती खोटी मुद्धी होगी अरे खोटी बुद्धी है तभी तो एकांत वाद से दूसित विश्यादी का पोचन करने वाले और अध्य प्रसस्त सास्त्र लिखने का भाव किसी संजन पूरुस को आ सकता है क्या बोलो आ सकता है किसी सजन गुरुस को कि नहीं आ सकता सिधी सी बात है है ना तो रागी कुमतिन करती सुरुता भ्यास देखो सुरुत देखो अपने कहतें के साथ थी तो टोडर मल जी ने भी पढ़ा था अन्निमत के साइट के उनने भी पढ़ा था कि दो को पढ़ना एक अलग बात है किसलिए पढ़ना कि इन्हों ने कहां कहां भूल की कहां भूले हैं तो जानकारी के लिए पढ़ना यहां सब्द क्या डला है पढ़ना सब्द नहीं डला क्या सब्द डला है सुरुत का अभ्यास अभ्यास माने समझा आगे कि नहीं आगे कि जिसमें हमारे को कल्यान की भावना से जिसका हम अध्यन करें कि इससे मेरा हित होगा इससे मेरा भला होगा ऐसी भावना से जो हम इनके द्वारा रचित सास्त्रों का अभ्यास करते हैं अभ्यास करना मतले हैं बारम बार उसका चिंतन कर रहे हैं मनन कर रहे हैं पढ़ रहे हैं लिख रहे हैं सीख रहे हैं सिखा रहे हैं प्रचार कर रहे हैं उसका वह या तुमने वो तो पढ़ा होगा आत्मा को सुद्ध गुद्ध तो वहां भी कहा है ठीक है एक जगे युद्ध की बात भी की है लेकिन आत्मा को तो सुद्ध गुद्ध कहा है हाँ कहा उन्होंने भी कहा आत्मा अच्छद है आत्मा अभेद है आत्मा को तलवार काट नहीं सकती आत्मा को तीर मार नहीं सकता क्या करें कि इसलिए हे अरजुन चला दे तीर क्योंकि आत्मा मरता ही नहीं है नहीं आत्मा की अमरता का कथन करके युद्ध का प्रियोजन साधा हो आपुत्रस से गती नास्ती कि पुत्र के बिना गती नहीं होगी किसे कसा trio शाधा हो कि अगा एक इसी विकरती है तो रागी कुम्ति नी करती सुता भ्यास सोहे कुबodus क्या करेगा वो कुबोद के बहुत देन डिरास क्यों है क्यों कि तेरी विपरीत मान्यता को पुष्ट करने में कुब अई है कि बोलो कितना गजब का लिखा है चोटा सा गरंत है लेकि छोटे से गरंत में कितना गागर में सागर भर दिया आया कि नहीं है समझ आगे बराबर है ना अब देखो फिर लिखा कि अब मिथ्या चारित्र किसे कहते कि जो ख्याती लोक में मेरी प्रसिद्धी हो लोक में मुझे लाब प्राप्त हो कि मुझे लोक त्यागी समझेंगे चारित्रवान समझेंगे तो अनेक प्रकार की धन संपत्ति देंगे इज़त देंगे लाब अनेक प्रकार का होता है नाम का लाब होगा लोग जानेंगे कि ये कितने बड़ी तफस्री है ये स्थेलेगा मेरा मेरे सिस्य मंडली बनेगी है ना तो ये कि ख्याती लाब पूजा दी की चाह से लोग पूजा करेंगे मून्ड मुडाए तीन गुण ये सिर मुड़ाते तो लोग तुझे एक कवी ने लिखा कि मुण मुड़ाए तीन गुण सिर की मिट गई खाज मने सिर में खुजली हो किसी को और सारे बाल उड़ा ले तो क्या होगा कि खुजली गा है तो मुण मुड़ाए तीन गुण सिर की मिट गई खाज और खा आने को लड़ू मिले और लोग कहें महराज समझाए एक नहीं है बोलो यह स्कीति है अब दखो एक चीज और समझना कि जब भी इस तरह की चर्चाएं आवें तो किसी दूसरे की और हमारा लक्ष जाने के बजाए हमें ये विचार आना चाहिए कि हे आत्मन तूने अनंत बार ख्याती लाब पूजा की चाह से अनेक प्रकार के कूवेस धारन किये हैं अरे कूवेस ही नहीं अनंत बार मिथ्या दृष्टी द्रविलिंगी मुनी होकर नवें ग्रेवग गया है द्रविलिंगी मुनी की बात आवे तो कोई मुनी अपने लक्ष में नहीं आना चाहिए सब मेरा इतियास चल रहा है दूसरे जीव कि जो गलत मार्ग पर है जो मिठ्या मार्ग पर है जो उल्टे रास्ते पर है वे अपने उल्टे रास्ते पर चलने के फल में निकट भविस्य में अनन्त दुख भोगेंगे तो जो अनन्त दुखिर खुद भोगने वाले हैं सच में वे तो बेचारे करुणा के पात्र है वे द्वेश के पात्र नहीं आगी बास सुनने तो आगया कि जो ख्याती लाब पूजादी चाह धरी करत विविद विदि देह दाह अनेक प्रकार से शरीर को पीड़ा पहुंचाते हूँ अनेक प्रकार से अपने यहां भी है अपने यहां भी क्या होता है दस लक्षन पर आएंगे न भी तो दस लक्षन पर में क्या होगा अगर लोग मेरे दस उकवास है मैं अगँ ठी है क्या कर रहे हैं उक्वास में दो तीन दिन तो मंदिर आते हैं पूजा में बेठते हैं फिर क्या होता है स्वाध्याय में बेठते हैं फिर क्या होता है सबसे पहले स्वाध्याय में बेठना बंद क्यों कि भी चार दिन होगे उक्वास को फिर दो तीन दिन बाद फिर क्या होत फिर अंतिम दिन क्या होता है आज मंदिर आने की ताकत नहीं है भाईया उक्वास काई के लिए क्या दा खाली पेट में रोटी नी डलने का नाम उक्वास है क्या कसाई विसे अहारतीन का त्याद इसको उक्वास कहते है सेसको स्री गुरू लंगन कहते है और उसमें क्या होता है अपन ने उप्वास किया अपन अपनी घटित करें अपन ने उप्वास किया दस लक्षन का अब अपन मंदिर में आके बैठ गे उप्वास किया अब लोग आ रहे हैं लेकिन कोई अपने इसे पूछी नहीं रहा कि तुम नहीं उप्वास किया तो अंदरी अंदर बड़ी बताने की वो चल रही है अब जो लोगों ने नहीं पूछा तो फिर अपन ने एक तरीका निकारा तो और साथ केसे हो बढ़िया है आज तो आपका उप्वास होगा पर्व का पहला दिन है आज तो आपका उप्वास होगा कि नहीं भाई साथ मेरा तो उप्वास नहीं है मेरा तो आज उप्वास है होगी बाग पूरी इसी तरह दस लक्षा में हरी नहीं खाएंगे इस सब मैं बता रहा हूँ इस सब अपन लोग करते हैं इस सब इसी में आएगा हरी नहीं खाएंगे कि बहुत अच्छी बा च्छे महिने से पहले बहुत सी हरी चीजें सुखा करके रखने लगते हैं कि क्या कर रहे हो देस अलक्षन आएंगे ना उसमें काम आएगी यह तुमने राग कितना लंबाया अपना उससे बढ़िया तो हरी खाले कि उसमें उतनी देर का तो पाप लगता हूं यह छे महिने त त्याग है रस्त्याग किया अब नमक का त्याग किया तो भोजन तो भाएगा ने रोटें अच्छी ने लगेगी सब्जी अच्छी ने लगी तो क्या करें तो भाई साब नमक की खाले थे न उससे बढ़िया क्या गुराई थी नमक ने क्या बिगाड़ा था आपका नमक छ नहीं एक बार भोजन करना वो भी कैसा भूख से कम उसी का नाम एक असन है ना अब ये क्या करेंगे एक आसन तो इन्होंने क्या क्या असन को तो भूल गए और असन की जगे आगया अब आसन और आसन पे मंदिर में आकर के आसन पे विराजमान होंगे भाई साथ तो समलोग दस बजे मंदिर से आए तो आते ही आसन पे बेठेंगे पहले ब्रश करेंगे फिर हुकाली हुकाली जो कुछ पीना है चाय वगरे जो भी जो भी समलोग पीनेगे उसके बाद खाना खाएंगे खाना खाने के बाद फिर क्या पानी भी बाद में नहीं लेना है तो क साड़े बारा बजे आसन छोड़ा कितना टाइम लगाया डेट गंता और अगर हम दोनों टाइम भी भोजन करते तो कितना टाइम लगता था आदा गंटा तो एक गंटा बसता ना तुमने राग बढ़ाया या घटाया ये बताओ समझागे जैन दर्शन की कोई भी क्रिया राग को बढ़ाने के लिए नहीं है सोच लेना ये सब जो हम इस तरह के उटपटां काम करते हैं ये सब तत्व ग्यान की समझ के बिना होते हैं पंडि टोटबंजी ने लिखा ग्यानी को उप्वास आदी की इच्छा नहीं है एक सुद्धो प्योग की इच्छा है सुद्धो प्योग की इच्छा है अब येदि सुद्धो प्योग में भोजन करना बाधक लगता है तो उप्वास करते हैं और सुद्धो प्योग में भोजन ज़्यादा कर लिया इसलिए प्रमाद आता है तो उपवास करते हैं और उपवास करने से चक्कर आते हों और सुद्धो प्योग नहीं सकता हो तो भोजन करते हैं यह है आता है एक विशा उधारन आता है उधारन क्या आता है कि एक मुनी राज थे मुनिराज थे तो आचारे शरी मुनिराज नी आचारे थे तो उन आचारे के दो सिस्से और दोनों सामाईक में प्रमाद कर रहे हैं प्रमाद आ रहा था दोनों को सामाई करने में आचारे के पास गये साथ आज हमसे सामाईक में हमको प्रमाद हुआ प्राइश्शिभी जी आचारे भगवान ने कहा आप कल से एक महने तक निरंतर आहार के लिए जाएंगे क्या कहा उनको एक महने तक आहर के लिए जाएंगे आहर करेंगे ये तो कहीं नहीं सकते आहर मिलना नहीं मिलना तो अलग बात है आहार के लिए आप निकलेंगे एक महने तक और उनसे कहा तुमको 15 दिन का उपवास अपन लोग क्या सोचें कि कि ये किसा पक्षपातवारा आचारे लगता है इंसे इनकी कुछ खटपट लगती अंदरी अंदर गुचार पंदरा दिन के लिए इनको के जिया का आहार के वो इसलिए कहा कि ये उपवास ज़्यादा करते थे इसलिए इनकी शरीर की स्थिति सितिल हो गई थी और इस वज़े से इनको सामाईक में चक्कर आ गए थे उनको तो ये प्राशित दिया कि एक मैने तक आहर के लिए निकलो गए और ये महाराज रोज आहर को जा रहे थे समझना आगया तो उससे उनको प्रामादा आगया तो उनने का कि तुम पंद्रा दिन के लिए आहर के लिए निfon में जा गए यानि समझ आगए कि नहीं आगया केने का मतलब किया कि एक ही गल्ती की दो सजा क्यों हमारा प्रियोजन सामाई के को साधना है आहार करके सदती है तो आहार करके साधो और आहार छोड़ करके सदती है आहार छोड़ करके साधो जैसे विद्यारती का प्रियोजन क्या है तो विद्यारती का प्रियोजन है पढ़ना प्रियोजन है पढ़ना प्रियोजन है न अब अगर आपके परिक्सा के दिन चल रहे है और आपको ज़्यादा भोजन करने से नींद आती है पढ़ाई नहीं होती है तो क्या बोलते हो घर पे हम भी को एक या दो रोटी एक या दो और चक्कर आते हो तो वो करें तुमको तुमारा प्रियूजन पढ़ाई में अच्छी तरह से पढ़कर के परिक्सा दे के पास होना है अब तुम्हें अगर तुम्हें बोजन करके पढ़ाई होती है तो बोजन करके पढ़ाई करो और भोजन छोड़के पढ़ाई होती है भोजन छोड़के पढ़ाई करो हमारा उद्देश से पढ़ाई करना है भोजन करना या नहीं करना उपवास करना या नहीं करना ये कोई जेंदरसिन का प्रियोजन नहीं है सुद्धोपयोग का प्रियोजन है उस सुद्धोपयोग की सिद्धी में भोजन बादक है तो उप्वास करेगा और यदि भोजन का नहीं मिलना बादक है तो भोजन ग्रेंट करेगा ये विवेक कब आता है कि ये विवेक सम्मेक दर्सन और सम्मेक ग्यान के बिना नहीं आता इसलिए आचारी भगवान कहते हैं कि सम्मेक दर्सन और सम्मेक ग्यान के बिना सम्मेक चारिकर नहीं होता इसलिए कहते हैं आगी बास समझ में आई अब ये ना तो यह आया कि जो ख्याती लाब पूजादी चाह धर करत विविद देह दाह आतम अनातम के ग्यान हीन आत्मा और अनात्मा का ग्यान नहीं है भेद भी ग्यान नहीं है तो क्या हुआ कि जे जे करनी कि जो जो भी तुम करोगे उसमें क्या होगा कि तन करन छीम कि वो मात्र सरीर को तो सुखाएगी लेकिन मिठ्यात्यों को पुष्ट करेगी सरीर तो सूखेगा सरीर सूखेगा और मिथ्या तो पुष्ट होगा आगे हमें मिथ्या तो को पुष्ट करना नहीं है हमें मिथ्या तो का नास करना है और मिथ्या तो का नास सिर्फ और सिर्फ तत्वा भ्यास से होता है और कोई दूसरा हो पाई नहीं बराबर आई बात यहां था अब देखो अंतिम हेसाई दिये चंद ये सब ये सब मने मिथ्या दर्शन मिथ्या ग्यान और मिथ्या चारित्र के ये सब मिथ्या चारित्र त्यागी तो मिथ्या चारितर त्याग नहीं का मतलब क्या मिथ्या दर्शन को रखना है न करें मिथ्या चारितर त्याग दिया तो मिथ्या दर्शन मिथ्या ग्यान का त्याग हुए भी न मिथ्या चारितर का त्याग कब होगा तो ये सब मिथ्या चारितर त्याग ही अब आतम के हित पंथ लाग क्या मतलब आतमा के हित के मारग में आजा कौन संबोधन कर रहे हैं पंडित दोलत राम जी अपने को संबोधन करते हैं कि हे जीव तु ये सब मिठ्या चारितर जिसका हमने वनन किया मिठ्या दर्शन का मिठ्या ग्यान का मिठ्या चारितर का अगरीत का ये जो हमने वनन किया इन सब का त्याग कर दे और आतमा के हित के पंथ में लग जा अरतात सम्मेक दर्शन सम्मे ग्यान सम्मेक चारितर ये आतमा के हित का पंथ है आगे आएगा ना आतम के आतम का हित है तो सुख आकुलता बिन कईये, आकुलता शिव माहिन तांते, सिव मग लागो चाहिए, सम्य के दर्शन ज्यान चरण, सिव मग सो दुवित विचारो, जो सत्यारत रूप से निश्चे कारण से, बोलो आया कि नहीं, आया ना, इदर यहां के रही हुई, ते देखो, अब फिर क्या करें, कि जग जाल भ्रमन को देईत्याρά, जग जाल में भर्मन करना, एक इंडरी, दो इंडरी, तीन इंडरी, चार इंडरी, असंगी पंचे इंडरी, संगी पंचे इंडरी में तिरी अंच, मनुस्य, देव, नारकी, कब तक भठोगे? है नहीं लिखा है इन्होंने कि जग जाल ब्रह्मन को दे त्याग कि जब तु मिठ्या दर्शन आतम के हित पंथ लाग और क्या कर कि जग मैं संसार में परी ब्रह्मन के इस जाल को अब त्याग दे आगी बास दोने अब दोलई अमन आहे दोलत राम पंडिक जी अपने को संबोधन करते हुए कहते हैं स्वैम को कि निज आतम सुपाग मतलब क्या कि उसमें भली भाती लीन हो जा कि हे दोलत राम पंडिक जी अपने खुद को संबोधन करते हुए कहते हैं इसी तरह हम अपने को संबोधन करते हुए कहें कि निज आत्म सुपागी बने अपनी भगवान आत्मा में लीन हो जा और ऐसा लीन हो जा कि बाहर आने का विकल्प ही नहीं आगए बने बाहर आने की प्रवरत का मौका ही नहीं मिले पूर्ण रूप से लीन हो जा भावना तो भाव कम से कम भी अरे पूर्ण की भूमिका में आ जाएगा लेकिन ग्यानी की भावना क्या होती है कि ग्यानी की भावना तो यह होती है कि मैं अपने भगवान आत्मा में पूर्ण रूप से लीन हो जाऊं आया इस तरह यह जो पंडित दुलत रामजी साब के द्वारा रचित छे डाला की पहली और दूसरी डाल है है ना तो पहली और दूसरी डाल में पहली डाल में संसार परीब्रह्मन का सरूप बताया कैसे कैसे जीव ने संसार में परीब्रह्मन किया और उस संसार परीब्रह्मन का कारण क्या रहा उसका वरणन दूसरी डाल में किया जब जीव संसार परीब्रह्मन से ठक संसार परिब्रह्मन के कारणों को दूर करने का प्रेत्न करने का विचार करे तो फिर पंडीजी साब ने तीसरी डाल से आत्मा के हित रूप मोक्ष मार्ग का मोक्ष का निरूपन करने के लिए तीसरी डाल जिसमें सम्मे दरसन का सुरूप बताया चोथी डाल जिसमें सम्मे ग्यान और स्राव का चार का वर्णन किया पांचमी डाल बारह भावनाओं का वर्णन किया छटी डाल में मुनिराज के चारित्र का वर्णन किया अरहंत दसा का वर्णन किया सिद्ध दसा का वर्णन किया और अनेक प्रकार से अंतरंग सरूपा चरण मने मुनिराज की भूमिका के योगे जो अंतरंग का चारितर है सरूपा चरण है ना उसका वहाँ पर बहुत सुन्दर वर्णन करके अंत में पंडी जी साब लिखते हैं कहा रचो पर पद मेन तेरो पद यहे क्यों दुख सहे अब दोल होव सुपद रची दाव मत चूके यहे कहे दोलत राम पंडी जी अपने को समोदने करते हैं कि तु कहा पर पद में रचा है अब तो यह अवसर आया है कि सुपद को रच मन सुपद में एकागरता कर ले अपनी आत्मा का हित कर ले यह अवसर खोने योगे नहीं है पंडित टोटर मलजी का वो सब्दियात करिए अब सब प्रकार से अवसर आया है इसलिए अवसर चूपना योग्य नहीं है है ना यहां तक अपनी चर्चा होई प्रकार से अवसर चूपना योग्य नहीं है